जब से PM Modi Lakshadweep का दौरा करके आए हैं, तभी से खबरों से लेकर सोशल मीडिया तक चारों तरफ Lakshadweep की चर्चा जोरों पर है। लोग Lakshadweep के बारे में जानना चाहते हैं। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि PM Modi ने खुद अपने ट्वीट में Lakshadweep का जिक्र किया है और कहा कि अगर आप रोमांच का अनुभव करना चाहते हैं तो Lakshadweep आपकी सूची में होना चाहिए। दरअसल ज्यादातर लोग देश से बाहर आइलैंड घूमने जाने के लिए maldives का चयन करते हैं। यही कारण है कि बहुत से लोग Lakshadweep की खूबसूरती को देख नहीं पाते। चलिए आज हम आपको बताते हैं कि Lakshadweep में कौन-कौन से द्वीप अच्छे हैं और कौन सा द्वीप किस खासियत के लिए जाना जाता है। अगर आप Lakshadweep जाते हैं तो आपको खूबसूरत वादियों के बीच नीला समंदर एक अलग सा सुकून देगा। यहाँ आप स्नोर्कलिंग और स्कूबा डाइविंग का लुत्फ उठा सकते हैं, अंदर की सुंदरता का दीदार कर सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि Lakshadweep एक अकेला द्वीप नहीं है, बल्कि ये 36 द्वीपों का समूह है। ये चारों तरफ समंदर और हरे भरे लैंडस्केप के लिए जाना जाता है। मलयालम और संस्कृत में Lakshadweep का नाम 1 लाख द्वीप है। कोरल रीफ यानी मूंगा चट्टानों से बना ये द्वीप maldives को कई लिहाज से मात देता है। यहाँ तक कि मिनिकॉय द्वीप है जिसे मिलिकू कहा जाता है। ये Lakshadweep का एक अहम द्वीप है जो साउथ वेस्ट में है। यहाँ के लाइट हाउस और सफेद रेत वाले बीच खास तौर से मशहूर है। दूसरा है काटमत द्वीप। ये द Lakshadweep के मशहूर पर्यटन स्थलों में से एक है। ये द्वीप अपने शानदार समुद्री जीवन के लिए मशहूर है। यहाँ जनसंख्या ज्यादा नहीं है। यहाँ मछली पकड़ने का काम सबसे ज्यादा होता है। ये स्नॉर्कलिंग और डीप सी डाइविंग के लिए जाना जाता है। इसी कड़ी में बात कवरती द्वीप की करते हैं जो नेचुरल खूबसूरती के लिए मशहूर है। यहाँ सफेद रेत पर अगर आप सनसेट देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप स्वर्ग में हैं। यहाँ लैंगून यानी महासागर के किनारे पर बनने वाला उथला क्षेत्र है, जिसकी वजह से यहाँ खासी हरियाली फैली हुई है। अगर आपको कुदरती नज़ारे पसंद है तो ये जगह आपके लिए ही है और यहाँ हर साल बहुत से पर्यटक आते हैं। यहाँ एक मरीन म्यूजियम भी है जहां आप शार्क स्केलेटन जैसे चीजों को देख सकते हैं। समुद्री जीवन के बारे में आपको हर जानकारी इसी म्यूजियम में मिल जाती है। यहाँ का एक छोटा सा द्वीप है पिट्टी द्वीप। इसे कल्पेनी द्वीप भी कहा जाता है। अगर आपने ये नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। ये बहुत साफ सुथरी जगह है। यहाँ पक्षी बहुत ज्यादा संख्या में हैं और इस वजह से यहाँ लोग केवल पक्षी ही देखने आते हैं। पिट्टी बर्ड सेंचुरी में जाने के लिए पहले से ही बुकिंग करने की जरूरत होती है, नहीं तो मौका नहीं मिल पाता। कल्पेनी द्वीप में जाने के लिए पहले से ही बुकिंग जरूरी है और क्योंकि यहाँ भी ठहरने के लिए जगह आसानी से नहीं मिलती। यहाँ का खाना लोगों को खासा पसंद आता है। यहाँ पर विदेशी पर्यटक नहीं आ सकते हैं, इसीलिए यहाँ भीड़ भी नहीं होती है और यहाँ आप अकेले एंजॉय कर सकते हैं। इन द्वीपों के अलावा Lakshadweep का स्वर्ग बंगाराम एटोल तो आपको जाना ही चाहिए। बहुत से लोग इस द्वीप को Lakshadweep का सबसे बढ़िया द्वीप मानते हैं। यहाँ प्रकृति प्रेमियों के लिए बहुत सी जगह है जहाँ वो खूबसूरती का आनंद भी ले सकते हैं। Lakshadweep का ये द्वीप इसलिए भी लोकप्रिय है क्योंकि यहाँ पर शराब खरीदना और पीने की अनुमति है। इसके अलावा थिनाकारा द्वीप अपने वाटर स्पोर्ट्स और एडवेंचर के लिए खास तौर से जाना जाता है। यहाँ आने पर ऐसा लगता है कि आप किसी प्राइवेट द्वीप पर आए हैं। कहा जाता है कि पूरे द्वीप में केवल बीस ही कमरे हैं। यहाँ के खूबसूरत लैगून, साफ बीच पर्यटकों को खासा आकर्षित करते हैं। Lakshadweep के अगाटी द्वीप पर पहुंचना सबसे आसान है क्योंकि यहाँ एयरपोर्ट है और कोची से हर हफ्ते की उड़ानें चलती है। एयरपोर्ट से लेगून तक जाने के लिए रास्ता केवल 20 मिनट का है। यहाँ की ट्यूना मछली का भोजन खासा लोकप्रिय है। इसके अलावा भी शाकाहारी भोजन के भी यहाँ बहुत अच्छे विकल्प हैं। यहाँ रहने में भी किसी तरह की परेशानी नहीं होती। हालांकि अगर आप जाना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।